Hello to my all viewers तो आज हमारी इलेवेंथ सीरीज़ है। इससे पहले मैं टेंथ सीरीज़ अपलोड कर चुकी हूँ Hpgk की। अगर आपने वो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पे जाके आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मंडी स्टेट एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? स्वामी पूर्णानंद, लाला हरदयाल या फिर लाला लाजपत राय? तो मंडी स्टेट एसोसिएशन की स्थापना जो है ये की गई स्वामी पूर्णानंद के द्वारा, जिनका मुख्य उद्देश्य बेगार प्रथा का विरोध करना था। नेक्स्ट वन आता है दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा आइस स्केटिंग मैदान जो है उसके रूप में जाना जाता है देहरादून, मनाली, शिमला या फिर कुल्लू। तो सबसे बड़ा आइस स्केटिंग मैदान जो है शिमला में है और यहाँ पे जो है एक कॉलेज और शोध संस्थानों का शैक्षिक केंद्र भी इसे ही कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, वाइस रिगल लॉज जो है ये किसके शासनकाल के समय बना था? Sir John Lawrence, Lord Canning, Lord Dufferin या फिर लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो ये बना था लॉर्ड डफरिन के समय vice regal lodge. Next one है, शाहजहां ने बंगश का थानेदार किसे नियुक्त किया था? तो बंगश, शाहजहां ने जो है बंगश का थानेदार किया नियुक्त जगत सिंह को, और ये कौन से सन में किया था? तो ये किया था 1634 में। नेक्स्ट वन है, जग्गा आंदोलन कहाँ हुआ था? बिलासपुर, कांगड़ा, शिमला, धर्मशाला। तो ये जग्गा आंदोलन जो है ये हुआ बिलासपुर में, और ये कब हुआ था? ये हुआ था 1983 में। जो नेता थे बिलासपुर के राजा अमरचंद थे उस समय। नेक्स्ट वन है, हिमाचल में आईआईटी किस स्थान पर है? तो सिरमौर, मंडी, शिमला, धर्मशाला। तो हिमाचल में आईआईटी है मंडी में, जिसकी स्थापना जो है वो कर दी गई 2009 में। हिमाचल में आईआईएम कहाँ स्थित है? आईआईएम से मतलब है हिमाचल प्रदेश भारतीय प्रबंधन संस्थान। क्लियर? तो ये कहाँ पे स्थित है? शिमला, सिरमौर, धर्मशाला, कांगड़ा। तो ये है सिरमौर में स्थित, जिसकी स्थापना 4 सितंबर 2015 में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किस सिरमौर के राजा ने अपनी राजधानी राजबन से काशी बदल दी थी? उदित प्रकाश, करम प्रकाश, श्याम प्रकाश, अजय प्रकाश। तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट वन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने कुछ महीने कौन से डिस्ट्रिक्ट में बिताए थे? शिमला, ऊना, धर्मशाला, डलहौजी। तो इन्होंने अपने कुछ दिन डलहौजी में बिताए थे रविंद्रनाथ टैगोर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मियाँ चुंचू और राजवैद्य सूरज सिंह कहाँ हुए विद्रोह के नेता थे? सिरमौर, बिलासपुर, धामी, मंडी। तो यहाँ पे आपका आंसर रहेगा सिरमौर। पझौता जो है सिरमौर में एक क्षेत्र का नाम है और यहाँ पर 1943 में मियाँ चुंचू, चेतराम वर्मा और वैद्य सूरज सिंह के नेतृत्व में एक आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट वन है, हिमाचल में कमला नेहरू चिकित्सालय कहाँ पे स्थित है? शिमला, सिरमौर, मंडी, बिलासपुर। तो के एन एच जो है ये आपका शिमला में है और इसे लेडी रीडिंग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, कुल्लूत देश की कहानी पुस्तक जो है उसके लेखक कौन है? तो ये है लालचंद प्रार्थी। नेक्स्ट वन, आता है हमारे पास क्वेश्चन, हिमालयन सर्किट के लेखक कौन है? जो हिमालयन सर्किट पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है जी डी खोसला के द्वारा। ये कुछ एक बुक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो मैंने इसमें ही इंक्लूड कर दिए। वैसे इसके अगर ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन भी आपको चाहिए तो उसके लिए एक अलग से वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। Travelling in the Himalayan province of Hindustan के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक जो है विलियम मूरक्राफ्ट के द्वारा लिखी गई है। तो जितने भी क्वेश्चन हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस वीडियो में करवाए गए हैं। स्पीति के बारे में यह किसने कहा था कि यह स्थान जो है मनुष्यों के रहने योग्य नहीं है? तो ये कहा गया था friends Rudyard sorry Rudyard Kipling के द्वारा कि स्पीति जो है ये स्थान मनुष्यों के रहने योग्य नहीं है। नेक्स्ट वन, हिमालयन परिचय पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो हिमालयन परिचय पुस्तक जो है ये लिखी गई है राहुल संस्कृत्यायन के द्वारा। किसके द्वारा? Rahul Sankrityayan. Again most important questions. Next is Lajo पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो लाजो पुस्तक जो है ये लिखी गई है शांता कुमार के द्वारा। किसके द्वारा? शांता कुमार के द्वारा। नेक्स्ट वन है हिमालयन आर्ट पुस्तक के लेखन लेखक कौन है? तो हिमालयन आर्ट जो है ये पुस्तक जेसी फ्रेंच के द्वारा लिखी गई है। और अगर आपसे हिमालयन पिलग्रिमेज पूछे जाए, ठीक है, एक हिमालयन आर्ट आता है जेसी फ्रेंच लिखोगे आप, और अगर हिमालयन पिलग्रिमेज पूछी जाए तो वो लिखी गई है फ्रेंड्स बी एन दत्तार के द्वारा। क्लियर? ये एच एस में क्वेश्चंस आए हैं आपके। नेक्स्ट वन है जियोग्राफी ऑफ हिमाचल प्रदेश के लेखक कौन है? तो जियोग्राफी ऑफ हिमाचल प्रदेश जो है ये लिखी गई है के एल जोशी के द्वारा, और इन्होंने जो है इसमें एच पी जियोग्राफी का बिल बहुत ही अच्छे तरीके से वर्णन किया है। नेक्स्ट is पुस्तक the wonderland of Himachal Pradesh किसके द्वारा लिखी गई है? Again that is a most important question. तो ये लिखी गई है फ्रेंड्स जगमोहन भलोखरा के द्वारा। Last but not least question of this quiz, that is your Dodra Kwar पुस्तक किसके द्वारा लिखी है? अगर डोडरा क्वार पूछा जाए तो ये कहाँ है? शिमला में है, और ये पुस्तक लिखी गई है शरभ नेगी के द्वारा। So hope you all like the video. If you like the video तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much friend.